आप सबका वेलकम है मेरी किचन में दोस्तों। और देखिए गर्मा गर्म कॉफ़ी तैयार है आपके लिए, तो बना पीजिए और पीकर बताइए मुझे कैसी बनी है। तो चलिए मैं आपको आज इसके इसकी रेसिपी भी शेयर करती हूँ कि मैंने किस तरीके से बनाई है कॉफ़ी। ये बहुत इजी वे में बनाते हैं हम इसको, और इसको हम स्टोर करके भी रख लेते हैं फ्रिज में। तो आप ज़रूर ट्राई करें एक बार मेरे कहने से। तो इसके लिए मैंने देखिए ये कॉफ़ी पाउडर लिया है। आप कोई सा भी कॉफ़ी पाउडर जो आपके घर में हो, नेस्केफ़े हो या ब्रू हो, कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। और ये कुछ आइस है, आइस के क्यूब्स हैं जो क्रश करके रखे हैं, शुगर है और दूध है। और सबसे इम्पॉर्टेंट है खाली बॉटल जिसमें हमें ये कॉफ़ी तैयार करनी है। आप बॉटल कोई सी भी ले सकते हैं, बड़े मुँह की या छोटे मुँह की। बड़े मुँह की बॉटल में थोड़ा निकालने में इजी होता है, इसलिए मैंने बड़े मुँह की बोतल ली गई है। आप कोई सी भी ले लें। और मैं इसमें छः कप कॉफ़ी के हिसाब से बनाऊंगी, तो उसके लिए मैं तीन चम्मच लूँगी कॉफ़ी पाउडर। इसके साथ लूँगी छः चम्मच चीनी। और कॉफ़ी पाउडर और चीनी आप अगर ज़्यादा बनानी हो तो उसके हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इस कॉफ़ी में सबसे ज़्यादा फ़ायदा यह है ना कि आप इसको बना के जितनी आपको यूज़ करनी है आप यूज़ करें, बाकी आप फ्रिज में रख दें बाद में यूज़ करने के लिए। अब देखिए मैंने इसमें शुगर और आइस क्यूब सेट कर दिए हैं और बस अब मैं इसको हिलाना शुरू कर दूँगी। ये देखिए अच्छे से हमें सिर्फ पाँच मिनट तक घड़ी देख के इसको हिलाना है और बहुत शानदार कॉफ़ी तैयार हो जाएगी। अगर आपके यहाँ कोई गेस्ट आया है ना तो ये बॉटल उसको पकड़ा दें आप, और आप नाश्ता बनाएं उसके लिए और वो कॉफ़ी फेंटेगा आपके लिए। <laughs> ठीक है ना। तो ये देखिए फाइव मिनट्स के बाद, पूरे पाँच मिनट के बाद कॉफ़ी का रंग देखिए और झाग देखिए कितने बढ़िया आए हैं ना बनके। बहुत इजीली, बहुत ही इजीली बनती है ये कॉफ़ी। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा एक बार। तो चलिए अब मैं कॉफ़ी बनाती हूँ अपने लिए। एक कप कॉफ़ी बनाऊँगी मैं, मैं अकेली हूँ इसलिए मैं एक ही कप कॉफ़ी बनाऊँगी। एक कप दूध मैं बॉईल कर लूँगी पहले। और आपके पास जब फ्रिज में रखी होगी ना ये, तो आपको बनाने में टाइम भी नहीं लगेगा, पाँच मिनट भी नहीं लगेंगे फिर तो। फिर तो केवल दूध ही बॉईल करना होगा ना आपको। ये देखिए दूध बॉईल हो गया है। अब मैं बनाना शुरू करती हूँ कॉफ़ी अपने लिए गर्मा गर्म। ये मैंने इसमें दो चम्मच लूँगी मैं, और अगर आपको स्ट्रॉन्ग ज़्यादा पसंद है तो आप तीन चम्मच भी ले सकते हैं। देखिए कितने अच्छे झाग हैं ना कॉफ़ी में।
मैं दो चम्मच कॉफ़ी का बना रही हूँ। अब मैं इसमें दूध ऐड कर दूँगी और देखिए दूध जब हम इसमें कर रहे हैं तो वो झाग हमारे ऊपर आ रहे हैं सारे। बहुत बढ़िया, बहुत हल्की है कॉफ़ी। टेस्टी भी बहुत है, बिल्कुल इतनी टेस्टी लगती है पीने में बहुत ही ज़्यादा। तो आप ज़रूर बनाइएगा एक बार। और अगर आपका कोई गेस्ट है ना तो आप इसको अच्छे से चॉकलेट पाउडर लगा के सर्व कीजिएगा तो आपका गेस्ट भी खुश हो जाएगा कॉफ़ी पी के। इसको फोर्क से आप कोई सी भी शेप डिज़ाइन दे सकते हैं, कॉफ़ी पाउडर को हार्ट का शेप दे दीजिए, राउंड शेप दे दीजिए, जो आपको अच्छा लगे। और देखिए कितनी बढ़िया कॉफ़ी बनी है ना, देखने में आपको भी अच्छी लग रही है, मुझे तो बहुत अच्छी लग रही है, पीने में भी बहुत अच्छी लगी मुझे। तो आपसे आप लोग ज़रूर बनाइए और चलिए पीजिए आप इतने कॉफ़ी, फिर मिलते हैं आप आपसे अपनी अगली वीडियो में। Thank you.